So guys, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप free fire को facebook के थ्रू लॉगिन करने का ट्राई करते हो और आपको कुछ इस तरह से एरर देखने को मिलता है, sorry something went wrong. अगर आपको बार बार ये एरर देखने को मिल रहा है और आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं facebook के थ्रू free fire में, तो आपको क्या करना है, आज के वीडियो में इसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा, आपको प्रॉपर इसका सोल्यूशन बताऊँगा। तो चलिए जान लेते हैं कैसे हम जो है facebook के थ्रू free fire में लॉगिन करेंगे और ईजिली गेम को प्ले कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको कुछ सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना होगा। सबसे पहले आप आइए प्ले स्टोर पर और यहाँ पर अपनी free fire को सर्च कर लीजिए। Free fire को सर्च करने के बाद यहाँ से आपको जो है अपडेट कर लेना है। अगर आपको यहाँ पर अपडेट आया है तो मेक श्योर आप अपडेट करें, क्योंकि कई बार आप अपडेट नहीं करते हैं तो टेक्निकल इशू होने की वजह से आपको problem फेस करनी पड़ सकती है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर प्ले स्टोर के अंदर facebook को सर्च करना है और यहाँ पर facebook को भी आपको अपडेट कर लेना है। Then आपको अपडेट करने के बाद बैक आना है। अब बैक आने के बाद कई बार ये problem आती है कि आपको इंटरनेट इंटरनेट की वजह से आपको problem आ जाती है। तो आपको जो है आपके मोबाइल में फ़्लाइट मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सेटिंग्स के अंदर देखने को मिल जाएगा, या फिर आप जो है नोटिफिकेशन बार में भी आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपके मोबाइल में एयरप्लेन मोड के नाम से होगा या फिर फ्लाइट मोड, तो आप यहाँ पर इसको अनेबल कर दीजिए। यहाँ पर 10 से 20 सेकंड इसको ऑन रखने के बाद फिर इसको बंद कर दीजिए। जो भी आपके नेटवर्क्स वगैरह की वजह से अगर ये problem आ रही हो इंटरनेट की वजह से, वो जो है सॉल्व हो जाएगी और आपके नेटवर्क जो है रिफ्रेश होकर आ जाएंगे। Then उसके बाद आपको क्या करना है, अपनी free fire पर आना है और लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सेकंड नंबर में आपको ऐप इन्फो देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। Then आप डायरेक्टली इस पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ से इसका सबसे नीचे आपको क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए और यहाँ से सबसे पहले क्लियर कैश करिए। Then उसके बाद इसका क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। ऐसे ही आपको facebook के साथ आपको करना होगा। इस पर लॉन्ग प्रेस करिए, ऐप इन्फो पर आइए, यहाँ पर इसका क्लियर कैच और इसका भी क्लियर डेटा कर दीजिए। Then ये करने के बाद आपकी problem सॉल्व हो जाएगी। Then अगर इसके बाद करने के बाद भी आपकी problem सॉल्व नहीं होती है तो फिर से आपको जो है सेटिंग्स में आना होगा। सेटिंग्स में आने के बाद स्क्रॉल करना है। Then यहाँ पर ऐप्स पर आ जाना है। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। आपके पास किसी अदर ब्रांड का मोबाइल है तो यहाँ पर जो है आपको ऑप्शंस थोड़े बहुत ऊपर नीचे देखने को मिल सकते हैं, बट आपको काम सेम ही करना होगा। यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको सर्च करना है free fire. तो free fire आ चुका है, इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे सभी ऑप्शंस। यहाँ पर आपको स्टोरेज के नीचे डेटा यूज देखने को मिल रहा है, आपको यहाँ पर डेटा यूज पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, मोबाइल डेटा, वाईफाई और बैकग्राउंड डाटा। यहाँ से इनको तीनों को अनेबल कर लेना है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से बंद होगा तो इनको अनेबल करिए। अनेबल करने के बाद यहाँ से बैक आ जाइए। अब यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है आपके मोबाइल में, रिस्ट्रिक्टेड डेटा यूजेस। तो यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, वाईफाई और मोबाइल मोबाइल डेटा। इन दोनों को यहाँ पर आपका अनटिक होगा तो इनको टिक करके अनेबल कर देना है और ओके कर देना है। जैसे ही आप इनको यहाँ पर ऑन करके बैक आएंगे, अपने मोबाइल को एक बार आप जो है रिस्टार्ट कर लीजिएगा या फिर ऑन ऑफ कर लीजिएगा या फिर आप रिबूट कर लीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ पर अपने मोबाइल को रिबूट या रिस्टार्ट करेंगे, देन आप अपने free fire के अंदर ये जो problem है वो सॉल्व हो जाएगी। something went wrong जो आपको शो कर रहा था वो शो नहीं करेगा और ईजिली आप जो है facebook के थ्रू लॉगिन कर पाएंगे। सो गाइज़, अगर आपको फिर भी कोई problem आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं कोई और वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा। सो गाइज़, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.